Hey students, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों के लिए BSc 3rd year zoology के सेकेंड पेपर का एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आई हूँ। सहलग्नता मानचित्र निर्माण की विधि का वर्णन कीजिए। सहलग्नता मानचित्र मतलब लिंकेज मैप निर्माण की विधि का वर्णन कीजिए। उत्तर देखेंगे, सहलग्नता मानचित्र लिंकेज मैप। सहलग्नता एवं जीन विनिमय के अध्ययन के पश्चात मतलब पढ़ने के पश्चात बहुत से महत्वपूर्ण तथ्यों की जानकारी प्राप्त हुई है। बहुत सी जानकारी हमें क्या हुई है, प्राप्त हुई है। जैसे क्रोमोसोम पर जीन की उपस्थिति, क्रोमोसोम पर जीन की उपस्थिति, जीन की संख्या क्रोमोसोम से अधिक होना, जीन का रेखित क्रम में स्थित होना, सहलग्नता समूह लिंकेज ग्रुप की संख्या समजातीय युग्म गुणसूत्रों के समान होना तथा प्रत्येक जीन का गुणसूत्र पर क्रम एवं स्थिति का निश्चित होना चाहिए। अब देखेंगे आगे, यदि किसी व्यक्ति को एक जाति के सभी जीन सहलग्नता समूह और सहलग्नता समूह की संख्या ज्ञात है, पता है, तब उसके लिए यह संभव है कि जीन विनिमय को एक उदाहरण मानकर वह सहलग्नता समूह के बीच की आपेक्षिक दूरी तथा क्रम को भी ज्ञात कर सकता है तथा गुणसूत्रों को ग्राफ की सहायता से प्रदर्शित कर सकता है, दिखा सकता है, जिस पर जीन्स एक आपेक्षिक दूरी पर जीन विनिमय के अनुपात में स्थित होते हैं को प्रदर्शित कर सकता है। इस प्रकार गुणसूत्र के दूरी के रेखांकित चित्र प्रदर्शन को सहलग्नता या अनुवांशिक मानचित्र कहते हैं। स्टूटेवेंट एवं मॉर्गन के ड्रोसोफिला के एक्स क्रोमोसोम पर 5 जीन्स की स्थिति को मानचित्र द्वारा प्रदर्शित किया गया। अब हम देखेंगे सहलग्नता मानचित्र का निर्धारण, determination of a linkage map. इसके लिए निम्नलिखित कार्य किए जाते हैं, जिसमें से पहला है सहलग्नता समूह का निर्धारण। सहलग्नता समूह का निर्धारण, डिटर्मिनेशन ऑफ लिंकेज ग्रुप। यह मानचित्र, मैप को मानचित्र कहते हैं, ठीक है।
निर्माण का पहला कदम है। इसमें जिस जाति के गुणसूत्रों के मानचित्र का निर्माण करना होता है उसके सही गुणसूत्रों की संख्या, कुल जीन्स की संख्या का निर्धारण तथा इसके बाद संलग्न जीन्स का पता लगाना होता है। इस प्रकार एक जाति के विभिन्न संलग्न समूहों लिंकेड ग्रुप को ज्ञात कर सकते हैं। सेकेंड नंबर पे है मानचित्र दूरी का निर्धारण, डिटर्मिनेशन ऑफ मैप डिस्टेंस। प्रत्येक जाति के प्रत्येक सहलग्नता समूहों में जीन्स की कुल संख्या को ज्ञात कर प्रत्येक संलग्न जीन्स के बीच अपेक्षित दूरी को निर्धारित किया जाता है। जीन्स के बीच की दूरी को जीन विनिमय क्रॉसिंग ओवर के प्रतिशत के अनुसार ज्ञात करते हैं। मानचित्र इकाई मैप यूनिट को सेंटीमॉर्गन कहते हैं। थर्ड नंबर पे है जीन क्रम का निर्धारण, डिटर्मिनेशन ऑफ जीन ऑर्डर। संलग्न समूहों के जीन्स के बीच की आपेक्षिक दूरी को निर्धारित करने के बाद जीन्स को तीन उपर्युक्त रैखिक क्रम में आसानी से रख सकते हैं। जैसे कि यदि XYZ तीन जीन्स का रैखिक क्रम ज्ञात करना है तथा यह तीनों जीन्स क्रम में से किसी एक क्रम में हो सकते हैं, जब यह निश्चित हो कि बीच में जीन कौन सा है, कौन सा जीन बीच में है, ये अगर पता चल जाए तो बाकी दोनों का पता लगाया जा सकता है। फोर्थ नंबर पे है मानचित्र खंडों का संयोजन, कॉम्बिनिंग मैप सेगमेंट्स। अंत में एक क्रोमोसोम के मानचित्र के सभी खंड संयोजित होकर 100 सेंटीमॉर्गन लंबे एक गुणसूत्र के पूर्ण आनुवांशिक मानचित्र को निर्मित करते हैं। फिफ्थ है गुणसूत्रों से जीन्स की आपेक्षिक स्थिति को स्थापित करना, locating the relative position of gene in chromosomes. संलग्न जीन्स के विभिन्न समूहों में जीन विनिमय क्रॉसिंग ओवर के परिणामों के आधार पर जीन्स का गुणसूत्र पर आलेखन करते हैं। दो जीन्स के बीच की दूरी इन जीन्स में जीन विनिमय की संख्या के समान मानी जाती है। 6 नंबर पे है व्यतिकरण या संपात, इंटरफेरेंस एंड कंडीशंस। यदि तीन जीन्स का क्रम XYZ है, जीन्स का क्रम XYZ है और XY एवं YZ का पुनर्संयोजन मान एक दूसरे से स्वतंत्र है, तब XY या YZ के अलग अलग मानों के गुणन मल्टीप्लिकेशन द्वारा X एवं Y के बीच दोहरे जीन विनिमय मान का पूर्व अनुमान लगाया जा सकता है, लेकिन वास्तव में दोहरे विनिमय का मान हमेशा अपेक्षित मान से कम होता है। इसको व्यतिकरण इंटरफेरेंस विधि के द्वारा स्पष्ट किया गया है। हमारा उत्तर, हमारा टॉपिक यहीं खत्म हुआ। अगर आपको हमारे चैनल से हेल्प मिलती हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट कर कर बताएं कि अगली वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए। आप इस तरह से अगर एग्ज़ाम में आंसर लिखेंगे तो आपको पूरे 10 में 10 नंबर मिल जाएंगे। Thank you.